नमस्कार दोस्तों और स्वागत करताओ एक और फिसोड करंसी उनिवर्स में तो दूस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों दिखाऊंगा हौंग्कॉंग की करंसी को जिसको दा हौंग्कॉंग टॉलर क تरो Kayται है तो ज़्ये वीडियो को शूरू करते हैं दोस्तो होंग कोंग की डॉलर जो है वो होंग कोंग की ओफिशल करेंसी है और एक होंग कोंग डॉलर की वेलो आज की डेट पे इंडिया में तकरीबन सारे 10 इंडियान रुपे है पाकिस्तान में तकरीबन 30 पाकिस्तानी रुपे है और बांगलादेश में तकरीबन 14 बांगल दॉलर की नोट, Hong Kong dollar की subunit को कहते है cent और ये रिवाइट किया गया है $1 as well to 100 cents और इसकी ISO code है HKD, Hong Kong की dollar जो है ये 9th most traded currency in the world है, दोस्तों Hong Kong की currency जो है ये 10 दॉलर की नोट जो है वो print करते है Government of Hong Kong और जो सारे coins से वो भी print करते है Government of Hong Kong, लेकिन 20 दॉलर से लेके $1,000 तक, 3 commercial banks प्र पर्मिशन फ्रों the Hong Kong monetary authority और ये 10 बैंक से Standard Chartered Bank, Bank of China और HSBC बैंक लेकिन ऐसा नहीं है कि इन लोग जो मनमर्जी प्रिंट करते हैं ये सारे बैंक से कुछ फिक्स तर्म्स और कंडिशन्स को लेके Hong Kong की currency notes को प्रिंट करते है Hong Kong की dollar जो है वो packed to the US dollar है at the rate of 7.75 to 7.85 के बीच में तो चले अभी देखते है Hong Kong की सबसे छोटी वाली note जो है 10 dollar की note ये रहा Hong Kong की 10 dollar की note आपके स्क्रीन के ओपर और next note आते हैं Hong Kong की 20 dollar की note ये जैसे मैंने आप पहले कह चुका हूँ 20 dollar की note प्रिंट करते है 10 banks, Standard Charter Bank, Bank of China और HSBC Bank एक बद कहे दू कि ये जो 20 dollar है 50 dollar जो भी है इनके सारे individual denominations जो है 10 banks शुशू करते हैं almost the same color और similar designs प्रिंट करते हैं तो ये रहा Hong Kong के 20 dollar note टीनो बैंकों की आपके स्क्रीन के ओपर 20 dollar के बाद चलिए देखते हैं 50 Hong Kong dollar की currency note क्या साई दिखने के लिए 10 अलग अलग banks की और ये रहा देख सकते हैं आप 100 Hong Kong dollar की note आपके स्क्रीन के ओपर और अभी आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन के ओपर 500 Hong Kong dollar की note कैसा है दिखने के लिए और फाइनली ये रहा 1000 Hong Kong dollar की note कैसा है चलिए देखते हैं आपके स्क्रीन के ओपर दोस्तों आपमेना Instagram account में जरूर फोलो कीजिएगा जो है currency universe लिंक डिसे डिस्क्रीप्शन पे है और इस सारी वीडियो आप English पे दिख सकते हो मेरा English चैनल में जो है currency universe English लिंक डिसे डिस्क्रीप्शन पे है Hong Kong dollar की आनफिशल यूजर मकाव भी है और 1 Hong Kong dollar 1.03 मकान इस पटाका से लिंक किये गये है और नॉर्मिली एक Hong Kong dollar एक मकान इस पटाका से रिटेल टर्जेक्शन पे एक्सेप्ट कर लेते हैं तो चलिए अभी दोस्तों देखते हैं 100 Hong Kong dollar में आप क्या-क्या normal day-to-day सामान तो 100 Hong Kong dollar याने की 1,050 रुपे एप्रोक्स इस पे आप डूठ की बात करें तो डूठ आप 4 लिटर खरीच सकते हो याने की पर लिटर आपको इंडिया के 260 रुपे पर रहे हैं अगर next आलू की बात करें तो आलू आप 100 Hong Kong dollar में 5 किलो खरीच सकेंगे याने की पर किलो आपको 210 इंडियान रुपे पर रहे हैं एपल की बात करें तो आप 100 Hong Kong dollar में 3 किलो खरीच सकते हो इंडिया के साथ कंपेर करें तो ये सारे 300 रुपे पर गजी इंडियान रुपीज में परेंगे उसके बाद अगर मैं टमाटर की बात करें तो टमाटर 100 Hong Kong dollar में आप 4 किलो खरीच सक की बात करें तो Hong Kong में मिलते हैं 23,000 Hong Kong डॉलर यानी कि 240,000 रुपए इंडियान रुपए पर मंठ वही एवरेज सेलरी अगर मैं नई दिल नहीं कि देखते हो तो देख सकते हो कि यह 50,000 रुपिया इंडिया में है तो Hong Kong की काम कर रहे हो उटना पैसा मिल रहे है एवरेज सेलरी तो आपको होंग को में सामान खरीदने के लिए जादा पैसे रहेंगे compared to अगर आप इंडिया में काम कर रहे हो और इंडिया में खरीद रहे हो सामान दोस्तों यह रहा होंग कोग की डॉलर के ऊपर एक करेंसी वीडियो उम्मीर आपको सुरों का अच्छा लगा और इंफोर्मिरिव रहा अभी भी कुछ भी questions से doubt से ज़रूर पुछेगा as usual वीडियो को लास तक देखने के लिए बहुत बहुत शोकरिया subscribe ज़रू कीजएगा अगर आपने अपने अपने subscribe नहीं किये हो तो तो फिलाल आज के लिए इतना ही अपना खयाल ज़रूर रखिएगा take care and see you soon bye-bye